गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो? RIS online classes में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा सात की पूरक पुस्तक महाभारत के दूसरे पाठ भीष्म प्रतिज्ञा के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था देवव्रत भीष्म के जन्म के बारे में और महाभारत कथा के बारे में। तो आज का हमारा जो टॉपिक है उसमें हम ये जानेंगे कि भीष्म ने कौन सी कठोर प्रतिज्ञा की थी और वो क्यों की थी, उस प्रतिज्ञा के करने के पीछे कारण क्या था। तो इन सभी तथ्यों के बारे में आज हम विस्तार से जान पाएँगे। तो आइए एक नज़र इस पाठ पर डालते हैं। तेजस्वी पुत्र को पाकर राजा प्रफुल्लित मन से नगर को लौटे और देवव्रत राजकुमार के पद पर पद को सुशोभित हुए। जब गंगा ने अपना आठवां पुत्र राजा शांतनु को सौंपा था, उसे सभी प्रकार की अस्त्र शस्त्र विद्या दे करके, सभी प्रकार से उसका पालन पोषण करके, एक युवराज बना करके उसे राजा शांतनु को गंगा ने सौंपा था। किसे भाई? भीष्म को। उसका नाम क्या था? बचपन का नाम क्या था उसका? देवव्रत। चार वर्ष और बीत गए। एक दिन राजा शांतनु यमुना तट की ओर घूमने गए तो वहाँ अप्सरा सी सुंदर एक तरुणी खड़ी दिखाई दी। तरुणी क्या होती है भाई? नवयुवती। तरुणी का नाम था सत्यवती। गंगा के वियोग के कारण, वियोग होता है गंगा से बिछुड़ने के कारण, राजा के मन में जो विराग छाया हुआ था वह इस तरुणी को देखते ही विलीन हो गया। उस सुंदरी को अपनी पत्नी बनाने की इच्छा उसके मन में बलवती हो उठी। बलवती मतलब ताकत से युक्त, यानी कि उसके मन में प्रबल इच्छा हो उठी कि इस युवती से शादी करके इसे अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार करूं।
और उन्होंने सत्यवती से प्रेम याचना की, प्रेम की याचना, प्रेम की भीख मांगी। सत्यवती बोली, मेरे पिता मल्लाहों के सरदार हैं। मल्लाह होते हैं भाई नाव चलाने वाले और उनके मुखिया उनके पिता थे। सत्यवती के पिता नाव चलाने वालों के मुखिया थे। पहले उनकी अनुमति ले लीजिए, फिर मैं आपसे। तो सत्यवती ने कहा कि मेरे पिता जो हैं वो मल्लाहों के सरदार हैं और पहले उनकी अनुमति ले लीजिए, फिर मैं आपसे शादी करूँगी। मैं तो आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। राजा शांतनु ने जब अपनी इच्छा उन पर प्रकट की तो केवटराज ने कहा, आपको मुझे वचन देना होगा। राजा ने कहा, जो मांगोगे दूँगा, यदि वह मेरे लिए अनुचित न हो। केवटराज बोले, आपके बाद हस्तिनापुर के राज सिंहासन पर मेरी लड़की का पुत्र बैठेगा, इस बात का आप मुझे वचन दे सकते हैं। केवटराज की शर्त राजा शांतनु को नागवार लगी। नागवार होता है भाई नापसंद। गंगासुत को छोड़कर अन्य किसी को राजगद्दी पर बैठाने की कल्पना तक उनसे न हो सकी। निराश और उद्विग्न मन से, उद्विग्न होता है भाई जलता हुआ, दुखी, वह नगर की ओर लौट आए। किसी से कुछ कह भी नहीं न सके और चिंता उनके मन को कीड़े की तरह कुतर कुतर कर खाने लगी। देवव्रत ने देखा कि उसके पिता के मन में कोई न कोई व्यथा समाई हुई है। एक दिन उसने शांतनु से पूछा, पिताजी, संसार का कोई भी सुख ऐसा नहीं है जो आपको प्राप्त न हो, फिर भी इधर कुछ दिनों से आप दुखी दिखाई दे रहे हैं, आपको किस बात की चिंता है?
यद्यपि शांतनु ने गोलमोल बातें बताई, फिर भी कुशाग्र बुद्धि देवव्रत को बात समझते देर न लगी। उन्होंने राजा के सारथी से पूछताछ करके उस दिन केवट राज से यमुना के किनारे जो कुछ बातें हुई थी, उनका पता लगा लिया। जब देवव्रत को अपने पिता की चिंता के बारे में पता लगा कि मेरे पिता चिंतित क्यों हैं तो वो अपने पिता को कभी दुखी नहीं देखना चाहते थे। इसलिए उन्होंने अपने पिता की चिंता का कारण जानना चाहा और उसके पिता के सारथी ने उसे सारी बातें बताई जो सत्यवती और राजा शांतनु के बीच हुई थी और किस चिंता में वो पड़े हुए थे। अब इन सब बातों के बारे में जान करके देवव्रत ने क्या फैसला लिया उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। केवटराज ने यद्यपि शांतनु ने गोलमोल बातें बताई, फिर भी कुशाग्र बुद्धि देवव्रत को बातें समझते देर न लगी। उन्होंने राजा के सारथी से पूछताछ करके उस दिन केवटराज से यमुना नदी के किनारे जो कुछ बातें हुई थी उनका पता लगा लिया। पिताजी के मन की व्यथा जानकर देवव्रत सीधे केवटराज के पास गए और उनसे कहा कि वह अपनी पुत्री सत्यवती का विवाह महाराज शांतनु से कर दें। केवटराज ने वही शर्त दोहराई जो उन्होंने शांतनु के सामने रखी थी। देवव्रत ने कहा, यदि तुम्हारी आपत्ति का कारण यही है तो मैं वचन देता हूँ कि राज्य का लोभ नहीं करूँगा। जब सत्यवती के पिता ने देवव्रत के सामने अपनी इच्छा रखी कि राजा शांतनु के पश्चात मेरी पुत्री का पुत्र ही हस्तिनापुर का राजा हो, यदि ये शर्त आपको मंजूर है तो मैं अपनी पुत्री का विवाह तुम्हारे पिता के साथ कर सकता हूँ। तो उनकी शर्त का पालन करते हुए, अनुपालना करते हुए देवव्रत ने कहा कि यदि आपकी ऐसी ही इच्छा है तो मैं वचन देता हूँ कि मुझे राज्य का लोभ नहीं है और मैं राज्य नहीं करूँगा और सत्यवती के पुत्र को ही मैं राजा बना दूँगा।
इस प्रकार से राजा शांतनु ने अपनी इच्छा तो नहीं बताई थी, लेकिन भीष्म ने उनके मन की बात को जान लिया था कि वो किस बात से दुखी हैं और उन्होंने उनके सारथी से सारी बातें पूछ ली और वो सत्यवती के पिता के पास जाते हैं। यद्यपि शांतनु गोलमाल, शांतनु ने गोलमोल बातें बताई थी, फिर भी कुशाग्र बुद्धि देवव्रत ने को बातें समझते देर न लगी और उन्होंने राजा के सारथी से सारी बातें पूछताछ करके केवट राज से यमुना नदी के किनारे जो कुछ बातें हुई थी उनका पता लगा लिया। पिताजी के मन की व्यथा जान करके देवव्रत सीधे केवटराज के पास गए और उनसे कहा कि वह अपनी पुत्री सत्यवती का विवाह महाराज शांतनु से कर दें। केवटराज ने वही शर्तें भीष्म के सामने भी दोहराई जो उन्होंने शांतनु के सामने रखी थी। देवव्रत ने कहा, यदि तुम्हारी आपत्ति का कारण यही है तो मैं वचन देता हूँ कि मैं राज्य का लोभ नहीं करूँगा और सत्यवती का पुत्र ही मेरे पिता के बाद राजा बनेगा। केवटराज इससे संतुष्ट न हुए। अब केवटराज के मन में और भी कुछ इच्छा थी। उन्होंने दूर की सोची, दूर की मतलब भविष्य की। बोले, आर्यपुत्र, इस बात का मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपने वचन पर अटल रहेंगे, किंतु आपकी संतान से मैं वैसी आशा कैसे कर सकता हूँ? आप जैसे वीर का पुत्र भी तो वीर ही होगा। बहुत संभव है कि वह मेरे नाती से राज्य छीनने का प्रयत्न करे। इसके लिए आपके पास क्या उत्तर है? तो इस प्रकार की आशंका सत्यवती के पिता ने फिर से व्यक्त की। तो उसके जवाब में भीष्म ने कहा, केवट का प्रश्न अप्रत्याशित था, यानी कि स्पष्ट रूप से नहीं था। उन्हें संतुष्ट करने का यही अर्थ हो सकता था कि देवव्रत अपने भविष्य का भी बलिदान कर दे।
किंतु पितृभक्त देवव्रत इससे जरा भी विचलित नहीं हुए। विचलित मतलब अपने मन में किसी प्रकार से वो अस्थिर नहीं हुए। गंभीर स्वर में उन्होंने यह कहा, मैं जीवन भर विवाह नहीं करूँगा, आजन्म ब्रह्मचारी रहूँगा। भीष्म ने ऐसी प्रतिज्ञा की कि यदि आपको ऐसी आशंका है कि मेरे पुत्र पुत्र आदि आपके नाती से शासन छीन लेंगे तो मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि मैं शादी ही नहीं करूँगा तो फिर मेरे पुत्र कैसे पैदा होंगे। तो आपको इस बात से बिल्कुल भी भयभीत नहीं होना चाहिए। किसी को भी ऐसी आशा नहीं थी कि तरुण कुमार ऐसी कठोर प्रतिज्ञा करेंगे। देवव्रत ने भयंकर प्रतिज्ञा की थी, इसलिए उस दिन से उनका नाम क्या पड़ गया भाई? भीष्म पड़ गया। केवटराज ने सानंद अपनी पुत्री को देवव्रत के साथ विदा किया। सत्यवती से शांतनु के दो पुत्र हुए, चित्रांगद और विचित्रवीर्य। शांतनु के देहावसान पर चित्रांगद हस्तिनापुर के सिंहासन पर बैठे और उनके युद्ध में मारे जाने पर विचित्रवीर्य सिंहासन पर बैठे। विचित्रवीर्य की दो रानियाँ थी, अंबिका और अंबालिका। इन दोनों रानियों को भी कौन जीत कर लाए थे भाई? भीष्म जीत कर लाए थे, लेकिन वो प्रतिज्ञाबद्ध होने की वजह से उनसे शादी नहीं कर सके। और उनकी शादी किन से हुई थी भाई? विचित्र वीर्य से दोनों की शादी हो गई थी। उनके अंबिका के दो पुत्र हुए धृतराष्ट्र, सॉरी एक पुत्र हुआ धृतराष्ट्र और अंबालिका के भी एक पुत्र था पांडु। धृतराष्ट्र के पुत्र आगे चल कर के कौरव कहलाए और पांडु के पाँच पुत्र थे, वो क्या कहलाए? पांडव। महात्मा भीष्म शांतनु के बाद से कुरुक्षेत्र युद्ध का अंत होने तक उस विशाल राजवंश के सामान्य कुलनायक और पूज्य बने रहे। शांतनु के बाद कुरुवंश का यह क्रम रहा। राजा शांतनु के बाद कुरुवंश कैसे चला भी कौन कौन से राजा हुए? सबसे पहला राजा कौन हुआ? शांतनु। शांतनु के बाद राजा हुआ, शांतनु की दो रानियाँ हुई, एक गंगा और एक सत्यवती।
गंगा का एक पुत्र था देवव्रत, जिसने आजीवन ब्रह्मचर्य पालन करने की प्रतिज्ञा ली थी। अब सत्यवती के कितने पुत्र हुए? दो, चित्रांगद और विचित्रवीर्य। चित्रांगद की शादी नहीं हुई थी, वो युद्ध में पहले ही मारा जा चुका था, लेकिन विचित्रवीर्य की दो पत्नियाँ थी, जिनके पहली पत्नी अंबिका के पुत्र हुआ धृतराष्ट्र और अंबालिका के पुत्र हुआ पांडु। धृतराष्ट्र के पुत्र सौ पुत्र थे, वो आगे जाकर के क्या कहलाई भाई? कौरव कहलाए, जिनमें सबसे बड़ा कौन था? दुर्योधन। और पांडु के पाँच पुत्र थे, युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सहदेव। ये पाँचों आगे चल करके क्या कहलाए भाई? पांडव कहलाए। तो इस प्रकार आज के इस पाठ में हमने पढ़ा कि भीष्म का नाम भीष्म क्यों पड़ा और उन्होंने कौन सी कठिन प्रतिज्ञा ली थी और वो प्रतिज्ञा लेने का उनका कारण क्या था। इन सब बातों के बारे में आज हमने जाना है। तो आइए अब इस पाठ में आए हुए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जानेंगे जो इस प्रकार हैं। कल हमने जो पाठ पढ़ा था उसके शब्दार्थ पे भी हम थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। एक शब्द आया था पौराणिक, जिसका अर्थ होता है पुराणों से युक्त, यानी कि पुराणों से संबंधित। प्रायश्चित, प्रायश्चित का अर्थ होता है पश्चाताप। ये पश्चात लिख दिया, सॉरी मैंने, यहाँ पे आएगा पश्चाताप। अज्ञातवास, जिसके बारे में ज्ञात न हो ऐसी जगह। नवयौवन, युवा अवस्था। अज्ञात सुंदरी, जिस सुंदरी के बारे में कोई जानकारी ना हो। क्षोभ, दुख। पारावार, जिसकी सीमा या ठिकाना ना हो। मसोस कर, दुखी होकर। अकारण, बिना कारण के। घृणित, घृणा से युक्त। विख्यात, प्रसिद्ध। विरक्त, संसार के सुखों से दूर होना। गठीला, हष्टपुष्ट। राजनीतिज्ञ, राजनीति को जानने वाला।
प्रफुल्लित, प्रसन्नचित, तरुणी, युवती, मल्लाह मल्लाह होते हैं भाई नाव चलाने वाले, नागवार, नापसंद, उद्विग्न, जलते हुए या दुखी मन से, व्यथा, पीड़ा, सानंद, आनंद सहित, देहावसान, मृत्यु के बाद, कुल नायक, कुल का नायक। तो इन शब्दों को हम अपनी नोटबुक में राइट डाउन कर लेंगे और इस पाठ को ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में इस पाठ के प्रश्नोत्तरों के साथ। Thank you, bye bye, see you tomorrow.